अब इन कपड़ों में तुम काम मांगने जा सकते हो, जाओ बालवीर, प्रित्वी लोग पे अपने काम की शुरुवात करो शुरुवात तो हो चुकी है, वो देखो तुम्हें जिनके हाँ काम मांगने जाना है, उनका घर बहाँ है खुश रहो बालवीर कुछ शरुवन उसकेट परी, इटली, इटली, ओर देख इट इटली काम मैं, मैं काम आप चाय वाले, अरे इसको तु देख नहीं पड़ेगा खुश रहो, आगे जाओ, आपको चाय पहुचाने के लिए लड़का चाहिए न, तेरे पास लड़का है, मैं ही वह लड़का हूँ, हाँ, काण हे काण तु, मैं, मैं गरी बार अनात बच्चा हूँ, देखो, मैंने कपड़े भी राजकुमार जासे नहीं पहने, मतलब, मैंने गरी बार जासे कपड़े पहने, लेकिन इतने राद गया, कहां से तू, मैं तोड़की आया हूँ, अच्छा, इससे मुझे काम मिल जाएगा, ठीक है, मैं उड़के बता दाऊ, रानी परी शक्ती दे, मतलब, मैं जो काम कहूँगा, वो तू करेगा, हाँ, आप जो कहेंगे, वो मैं करूँगा, अभी तक तो मुझे ऐसे ही लग रहा था, कि मैं भांग की नशे में उड़ रहा हूँ, लेकिन तू तो मुझे से भी बड़ा गोलिबाज निकला, हाँ, तू भी गोलिबाज मैं भी गोलिबाज, अपनी गोली जमेगी आ, अपनी जोड़ी जमेगी, ए नाम क्या है दिरा बालवीर बालवीर हाल गरिबोगे नाम अमिरोगे नाम भी गरिबोगे चाहिए था अब कहां से लग गरिबोगोगे नाम ए ए मैंने काम दिये तो नाम भी मही दूँगा नाम आज से तेरा नाम बलू अच्छा नाम है आपका नाम देख मैं चाय की दुकान चलाता हूं तो मुझे चाचा बुला छाचा ठीक है अब एक काम कर अभी से अरे अब आभी सोजा आउ मैं तुझे सुभे समझाता हूं चल्सोजा अलम्बाव जा ना, बुट लाएं! यह तुम्हारी ही सुगन्दे बालवी? यह तुम्हारी ही सुगन्दे? मेरे नाग की शक्ति मुझे कभी थोका नहीं रहे सकती हाहा! ओ, रानी परी! तुमने उसे प्रिस्वी लोग पर थो भेश दिया अच्छे और भले लोगों की रक्षा के लिए अगर यह नहीं सोचा कि अब उसे मुझे सी कौन बचाएगा हाहा मेरे प्यारे बालवी है मैं आ रहे हो तुमारे पास तुम्हें अपने वर्ष में करने की अच्छा नाम अच्छा लागा बल्लू हाहा बहुत अच्छा नाम है पालवीर बल्लू तुम्हें लगता है कुश्य कुश्य बहुत अच्छा नाम है अच्छा नाम अच्छा दिया नाम वैसे काम भी अच्छा दूँगा अच्छा क्या काम दोगे यह दुकान साफ करना जूते बरतन साफ करना और आजु बाजु के दुकान और आफिसों में चाय पहुंचाना उसके बदले में दिन में दो बार दो बार खाना दूँगा क्या? सिर्फ दो बार? मैं तो दिन में बहुत बार खाना खाता हूँ अच्छा? कैसे? तेरी मा की कोई शाहिर रसुई है? जहां तेरी लिए सुबा शाम पकवान बनती? हाँ अच्छा? फिर जा वहीं जाकर पंट पकवान खाना? लेकिन सुन यहां सिर्फ दाल चावला रोटी मिलेगी दाल चावला रोटी? भार तो लिखा है चाय भी मिलेगी या चाय नहीं मिलेगी? अरे मिलेगी, मिलेगी आप बेटों में बेशता हूँ अर तो सुन इदर आ यह देख अभी यह टेबल विबल साप करने का खाली गिल्लास विल्लास उटाने का समझा? यह पकड़ और अंदर जो जूटे बरतन पड़े ना वो साप कर इससे? अरे इससे नहीं रहे इतना सारा काम करने के बाद तुझे पसीन आएगा ना वो पोचने के लिए दिया है मैंने तुझे अच्छा और यह टेबल विबल साप करने के लिए यह है अरे बरतन साप करने के लिए बोला था उतर रही गया इस सारे बरतन पुरा दिन बरतन ही साप करूँगा तो बच्चों के मदद काम करूँगा क्यों ना मैं सारे बरतन जादू से ही साफ कर दू नटखट परी को बुलाता हूँ बुलाता हूँ मैं हाजा जिपट पर परी लोग से परी नटखट खुश रहो, बालवी खुश रहो, नटकाटपरी नटकाटपरी मुझे सिफ आपकी आवाज ये अब मुझे देखाई कियो नहीं दे रहे यह कोई आपके नहीं शराव रहता है क्या अरे, नहीं, नहीं, बालवी तु मुझे ठीक से देखो मैं तुम्हारी सामने ही हूँ आमने? करे आप एदे छोटी कैसे हो गई नटकट परी? वो तो अब जब भी मैं प्रित्वी लोग पर आऊंगी ऐसी छोटी होकर आऊंगी ताकि कोई मुझे देख ना पाए वैसे तुम मुझे बताओ तुमने मुझे क्यों पुकारा? आपको तो पता है ना नटकट परी कि मेरा ज़नम बड़े और मुश्किल काम करने के लिए हुआ है तो मैं अपना समय बर्तन साफ करने जैसे आसंग काम में क्यों बरबात करूँ? तो अगर आप मेरा समय बच्चाने के लिए सारे बर्तन अपने ज़ादों से साफ करते तो हाँ तुम्हारे करने के लिए तो मुश्किल काम होने चाहिए ठीक है मैं तुम्हारे मदद कर देती हे नानी परी शक्ती देखरी ऐसा करो ज़ादो कि हो मेरा दिल गदगद और हो जाए बालवीर के थोड़ी सी मदद अरे ये क्या क्या अपने नटकट परी आपने तो बर्तन साफ करने के बज़े बढ़ा दिया नटकट परी अरे बालवीर तुम्ही ने तो कहा था ये काम तुम्हारे लिए बहुत आसान है इसलिए मैंने बर्तन बढ़ा के काम मुश्किल बना दिया ठीक या ना यहाँ तुम्हारा जादू नहीं चलेगा क्योंकि ये जादू दूसरों की मदद करने के लिए है ना कि खुद की मदद करने के लिए यही रानी परी का आदेश भी है और उनका आशिरवाद मैं समझ गया नटकेट परी अब मैं अपना हर काम खुद करूँगा और मन लगा कर करूँगा ये हुई ना बात खुश रहो बालवी खुश रहो नटकेट परी बालवीर? काम है जरूरी आजाएए नटकरट परी बालपरी? आपने यार किया हमझे? हाँ नटकरट परी वहाँ देखिए पृत्वी लोग पे बालवीर को कितना काम करना पड़ रहा है और आप चुप-चप देख रही है बालवीर पृत्वी लोग पे जिस भी रूप में रहेगा उसे उसी रूप के अनुसार रहना और काम करना पड़ेगा बालवीर बालवीर मा? बालवीर? मा? बालवीर, यह क्या हाल बना रखा है? और यह देखा नटकरट परी इसके हाथ में कितने चाले पड़ गये है इतनी बार मेरे हाथों के चालो को दूर करोगी मा? बरतन दोते हैं फिर से वापिस हो जाएंगी मेरे हाथों पे नहीं, अब बतना दोने के कोई जरूरत नहीं है नहीं मा, अगर मुझे प्रिध्वी लोग पे एक साधारन, गरीब और अनात बच्चा बंके रहना है तो मुझे यह सब काम करने ही पड़ेंगे और हा मा, मुझे बार-बार ऐसे बुलाया मत करी, मेरे मालिक मुझे डाटिंगे आपको यह अच्छा लगेगा मा बल्लो, ए बल्लो, ए बल्लो, का गए? कई भाग तो नहीं गया यह बल्लो, एकड़म काम चोल, काम चोल, मेरे जैसा कोई मेंती है ही नहीं बल्लो, अर्या मुप की रोटी कोणने के लिए रखाए गया अब मुझे जाने दुमा और इतने जिन्दा मत करो मेरे मैं ठीक हूँ, अब मैं जाओ, ठीक है जाओ आइसे काम चोल, भोकरों को रखना ही नहीं चाहिए अब यह सारे वरतन मुझे ही मालने पड़ेंगे बल्लो, क्यों हो चाचा, आप मुझे क्यों बुला रहे थे, अब यह नहीं, करकर काम कर। भांग की गोली कम करनी ही पड़ेगी अरे वा, प्रसादने लड़ू आतो, आज मेरी उननिस्वी नोगरी का पहला दिन है ते बेटा, उननिस्वी नोगरी पे इतना गर्व मत कर। कुछ ऐसा कर कि हम तुमारी नोगरी की एनिवर्सरी मना है आ बेटा, मैं इतने सालों से योगा में अटकते रहता हूँ तो कुछ ऐसा कर कि नोगरी में अटक जाए पापूजी, आप जराभी चिंता मत कीजिए इस बार मैंने सोच लिया है क्या सोच लिया है? कि पहले दिन से इन नोगरी में बेनी जाएगा? नहीं, नोगरी छोटने का नहीं सोचा है इस बार मैंने ये सोचा है मैं खुज सामने से कुछ नहीं बताऊंगा एक मिन एक मिनिट एक मिनिट कहां जा रही हो एक मिनिट आयी अगर कोई कुछ पूछे तो यह आप अपने मुह में रख लेजगा यह लुख भड़ा नहीं तो जो पान हो अच्छ जा क्पान प्छे जब कोई कुछ पूछे गा तब हाँ श्मीता क्या मस्त हल निकाला है सच्छी हाँ पान मुमें रखूंगा तुम मेरा मूल बन रोगा और कोई कुछ पुझेगा तुम मुझे कुछ बोलना पे नहीं पड़ेगा हाँ पापुजी इस बार देखना इस नौकरी में मैं अटक गेडी रहूंगा mr. Mahesh welcome welcome to our office, good morning sir what is so good about this morning बोलो क्या मैं सलमान खान जैसा स्मार्ट दिख रहा हूँ या फिर ये मेरा सूट रितिक रोशन के सूट से भी बहतर है या मेरी आवाज आमीर खान जैसे है को बोलो को अगा हिरो डोंट वरी मैं सिफ मजाग कर रहा हूं एक्सकिज़ मिर्स रहा है प्लीस कम यह थैसर यह मिश्र हैंध है आप इन्हें रिपोर्ट करेंगे और हम यह कुछ फाली नुट तोपर ली चेक कर लीजा, okay? All the best! Thank you! Boss! देखो, वैसे तो boss मैं हूँ तुमारा Sunop, जो जो तुम फाइले चेक कर रहो हो, उसमें मेरी भी फाइल चेक कर देना क्या है? कल रात को मैं लेट नाइट तक मुवी देखा था बड़ी मस्त मुवी थी, इसलिए मैं सोजा नहीं, ठीक है? लो, फाइल चेक कर देना, द्यान से कर देना, समझे? अच्छा हूँ, मैंने कुछ नहीं बोला, मैंने बापुजी को बोलके रखाए, मैं खुझ से कुछ नहीं बोलूँगा मुझे तो यह नौक नितिका की रखनी है बल्लू! बल्लू! यह जाचा पर कहा नहीं आता? वह सामने आले दुकान पर चाय देने वह किरन वाले जबस? हाँ अरे उसको चाय मत देना, दो मैने के पैसे बाके उसके बल्लू! यह बल्लू! यह थाँ बल्लू! पर क्या डराता है मुझे? यह से वहाँ, वहां से यहाँ यह काम कर! यह चाय ले और सामने ओले देखेंगा अभी दो आमने ना बोला! मेरे बाप सामने ओला मतलब बल्स हमने ओला उफिस है ना? उसको जाके देखेंगा आजा कुश्रा ओच्छा कुश्रा कुश्री यह उदारी में कुश्रा चै हमारा ये चिन हंच हमेशा आपकी रक्षा करेगा और आपकी मन्जिल का रास्ता दिखाता रहेगा क्या हो बिटे? अब के लिए चै नहीं, मुझे चै नहीं ची क्यों? चै बहुत अच्छी है और चाय अब सब का प्रियपे है न? हाँ, तो हमारा चाय अच्छी है मुझे पता है लेकिन मुझे नहीं चाहिए लेकिन तुम इस उमर में ये काम क्यों करते हो? ये तो तुम्हारी स्कूल जाने की उमरे बेटा तुम स्कूल नहीं जाते हैं? क्यूं? क्यूंकि मैं गरीब और अनात होना मैं समझ सकता हूँ बड़े दुख की बात है तुम्हें इस उमर में ये सब करना पड़ता है और एक वो है वो वो इतने बड़े हो गये हैं लेकिन अपना काम खुद नहीं करते हैं मैं तो बोलता हूँ कि सारा काम उनी से करवाना चाहिए सुभे से ये बोलना चाहता था मैं अभी बोल दिया सुकून सुकून लग रहा है नहीं? अब वही है ने जो हमेशे सच बोलते हैं ये तुझे कैसे पता चल गया? अख़बर में आया था? नहीं टीवी बे आगया? पुझे पता है? आजकल सच बोलने वाले लोग किसी को पसंद नहीं है बापुजी ने तो मेरी इस नहीं नौकरी की साल गीरा मनाने का सोच लिया है और इन लोगों को पता चल गया मेरी ये सच बोलने की आगत का मेरी ये नौकरी भी गई पुझे बता है पहला दिन है मेरा इस नहीं आवे जानता हूँ क्या जानते है सर? यही कि आज तुभारा ओफिस का पहला दिन है अज़ा वो? हाँ मिसर महेश, ये फाइल जिरा देख लीजेगा चाहे कितनी भी देरी हो जाए प्लीज, इसे कंप्लीट कर दीजिएगा क्या है न, कि बड़े डॉक्टर से आज बड़ी मुश्किल से मेरी एपोइंटमेंट हुई है तो मुझे वही जाना है, प्लीज क्यों, डॉक्टर को मिलने क्यों जा रहे है सर? मेरे बेटे की तब ये ठीक नहीं है, इसलिए उसे लेकर जा रहा हूँ उसे कुछ अजीब सी बीमारी हो गई है जब देखो तब टीवी देखता रहता है, लगाता टीवी देखता है तो इसमें अजीब बाद क्या है सर? मैं तो बजपन से लगातार टीवी देख रहा हूँ हमारे यहां टीवी नहीं होता था ना, तो मैं पोडोस भुजा के टीवी देखता था, बोलो Mr. Mahesh, आपने कभी किसी को सोते, जाकते, उटते, बैटते, नहते टीवी देखते हुए देखा है मैंने देखा, मेरा बेटा देखा है, अरे 24 गंटे वो टीवी देखता रहता है, और टीवी बन करो तो चीखने चिलाने लगता है अरे टीवी देखते देखते उसकी आँखें सूच गई है लाल-लाल हो गई है वो परेशान मेरी बीवी परेशान यहां मैं परेशान पता नहीं कैसी बीमारी हो गई है उसे हाप अभी तक यहीं खड़े है डॉक्टर की बास जाने के लिए लेट हो रहा है हाँ महेश फाइल क इस बच्चे ने जिस तर मुझे देखा वह ऐसे था जैसे वह मुझे जानता कुछ तो बड़ी गड़बड है इस बच्चे के साथ कर दो